आज हम बात करेंगे स्नेक प्लांट की वास्तु के अनुसार घर के अंदर कई तरह के पौधे लगाये जा सकते हैं लेकिन इन पौधों से प्राप्त होने वाला शामान लाब कारवन डाई आकसाइड को हटाना और आकसीजन और वायु की उन्वक्ता में व्रद्धि करना है य क्योंकि यह सबसे अच्छा वाय शुद्ध करने वाला पौधा है और यह आपके घर में बहुत सारी शंपत्ति और धन लाता है इसनेक प्लांट को घर के अंदर और बाहर दोनों जगह वाया जा सकता है और घर के सही छेत्र में रखने पर इसके कई फाइदे होते हैं इस प रखा जा सकता है इसनेक प्लांट का वास्तु के अनुसार क्या लाब है आईए जानते हैं वास्तु के अनुसार इसनेक प्लांट के कई फाइदे हैं क्योंकि यह सकारादमक उर्जा को बढ़ाने के लिए सबसे अच्छा पौधा माना जाता है और नासा के अनुसार इस इं स्वस्त करने में बहुत मदद करता है इसनेक प्लांट जहां भी लगा होता है वहां ज्यादा से ज्यादा आक्सीजन प्रोडूस करता है इसलिए हमें अपने घर के हर रूम में इसनेक प्लांट को ज्यादा से ज्यादा मात्रा में लगाना चाहिए लेकिन इन सभी लाभों को प्राप्ट करने के लिए स्नेक प्लांट वास्तु के अनुसार सही दिशा में होना चाहिए वास्तु के अनुसार स्नेक प्लांट को आपके घर के पूर्वी दच्चनी और दच्चनी पूर्वी कोने में सबसे अच्छी इस्थित में रखा जा सकता है आपको पौधे को किसी भी मेजिया सतह के उपर नहीं रखना चाहिए और इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए कि स्नेक प्लांट को और किसी इंडोर प्लांट के पास में नहीं रखना चाहिए बलकि उससे दूर रखना चाहिए क्योंकि यदि हम अन इंडोर प्लांट के पास इसनेक प्लांट को रखते हैं तो इससे इसनेक प्लांट से नकारादमक उर्जा का प्रवाह होने लगता है इसनेक प्लांट को मिट्टी में रेती में या तो पानी में भी लगाया जा सकता है इसनेक प्लांट के जो पतियां होती हैं उसे काट के आप लगा सकते हैं और वो बहुत जल्दी बड़ा हो जाता है इसनेक प्लांट से जुड़े यदि आपके और भी कोई प्रस्न है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं